हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विजय। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Sudhir Tutorials पर। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। आज का टॉपिक है हमारा world athletics championship 2023। World athletics championship 2023 जो कि आयोजित हुआ है बुडापेस्ट में। यह है वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप का लोगो। उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन हमारा, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? 2023 का आयोजन जिस देश में हुआ है वह है हंगरी। हंगरी के बुडापेस्ट में विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 का आयोजन हुआ है। अगला क्वेश्चन हमारा, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कब से कब तक था? 2023 का आयोजन हुआ है 19 से 27 अगस्त के बीच में। अगला क्वेश्चन हमारा, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? उद्घाटन किया गया है हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति जिनका नाम है कैटलिन नोवाक। अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में कुल कितनी कितने प्रतिस्पर्धाएं या फिर कहें कितने इवेंट्स हुए हैं? 2023 विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में कुल उनचास इवेंट्स हुए हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 का कौन सा संस्करण है? विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 है उन्नीसवां संस्करण। अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप की शुरुआत कब से हुई है? विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप की शुरुआत हुई है उन्नीस सौ तिरासी में। उन्नीस सौ तिरासी में जो कि आयोजित हुआ था फिनलैंड के हेलसिंकी शहर में। विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप उन्नीस सौ तिरासी का जो लोगो है वह कुछ इस प्रकार का था। अगला क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल पर होता है? वर्षों का अंतराल है दो वर्ष, यानी प्रत्येक दो वर्ष पे विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप आयोजित होता है। अगला क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में भारत से कुल कितने एथलीट्स ने भाग लिया है? विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में भारत से भाग लेने वाले एथलीटों की संख्या है 27, जो कि 27 खिलाड़ी 15 खेलों के लिए इस चैंपियनशिप में भाग लिए हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, विश्व एथलीट चैंपियनशिप 2023 में कुल कितने पुरुषों ने भारत से भाग लिया है? पुरुषों की संख्या है 23, जिन्होंने विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में भारत की तरफ से भाग लिया है। अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में कितनी महिलाओं ने भारत की तरफ से भाग लिया है?
उनकी संख्या है चार महिला खिलाड़ियों ने विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में भारत की तरफ से भाग लिया है। अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में भारतीय टीम का नेतृत्व किसने किया है? 2023 विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में भारतीय टीम का नेतृत्व करने वाले हैं neerajchopra। अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 का आदर्श वाक्य क्या था? 2023 के विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप का आदर्श वाक्य है विटनेस द वंडर। अगला क्वेश्चन हमारा, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में किस देश ने सर्वाधिक पदक या फिर कहें सर्वाधिक मेडल हासिल किए हैं? 2023 के विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में सर्वाधिक पदक जीतने वाला देश है यूएसए, जिसे हम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका कहते हैं, जिसे हिंदी में संयुक्त राज्य अमेरिका के नाम से जाना जाता है। इसने सर्वाधिक पदक 2023 के विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में हासिल किए हैं। अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में संयुक्त राज्य अमेरिका ने कुल कितने पदक हासिल किए हैं? 2023 के विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में संयुक्त राज्य अमेरिका ने जितने पदक हासिल किए हैं उनकी संख्या है उनतीस। अगला है, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में यूएसए ने कुल कितने गोल्ड मेडल हासिल किए हैं? यूएसए ने 2023 के विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासिल किए हैं, उनकी संख्या है 12 गोल्ड मेडल। अगला है, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में दूसरे स्थान पर, यानी पहले पे यूएसए है तो दूसरे स्थान पर कौन सा देश है? विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में दूसरे स्थान पर जो देश है उसका नाम है कनाडा। कनाडा ने चार गोल्ड और दो सिल्वर पदक हासिल किए हैं। अगला है, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में भारत का स्थान क्या है? 2023 के विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में भारत का स्थान है अठारहवां। अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में यूएसए ने कितने सिल्वर मेडल हासिल किए हैं? यूएसए ने सिल्वर मेडल 2023 के विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में हासिल किए हैं, उनकी संख्या है आठ पदक। अगला है हमारा, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में यूएसए ने कितने कांस्य पदक हासिल किए हैं? कांस्य पदक जीतने की कांस्य पदक हासिल जो किए हैं यूएसए ने, उसकी संख्या है नौ कांस्य पदक। अगला क्वेश्चन हमारा, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में भारत ने अपना पहला पदक कब जीता था? यानी विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप जब से शुरू हुआ है, भारत ने अपने पहला पदक जो हासिल किया था वह सन 2003 में हासिल किया था अपना पहला पदक विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप का।
अगला क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित है? नीरज को चोपड़ा जिस खेल से संबंधित है उनका नाम है भाला फेंक, उसे इंग्लिश में हम जेवलिन थ्रो कहते हैं। जेवलिन जो कि ये है। अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में नीरज चोपड़ा ने कितने दूर भाला फेंक कर स्वर्ण पदक हासिल किया है? विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में नीरज चोपड़ा ने जो भाला फेंका था उसकी दूरी थी अट्ठासी पॉइंट एक सात मीटर, जिसकी वजह से इन्हें स्वर्ण पदक हासिल हुआ है। अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कुल कितने पदक हासिल किए हैं? विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में 2023 में भारत ने कुल पदक जो जीते हैं उनकी संख्या है सिर्फ एक गोल्ड पदक, जो कि जीता है neerajchopra neerajchopra javelinthrower ने। अगला है, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में किस खिलाड़ी ने गोल्ड पदक हासिल किया है? गोल्ड पदक हासिल करने वाले 2023 में विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में उनका नाम है स्वर्ण पदक नीरज चोपड़ा द्वारा हासिल किया गया है 2023 में विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप का गोल्ड पदक नीरज चोपड़ा द्वारा। अगला है, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में स्वर्ण पदक हासिल करने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? 2023 में स्वर्ण पदक हासिल करने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बने हैं नीरज चोपड़ा, जिनका खेल है भाला फेंक। अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक में किसे हराया है? नीरज चोपड़ा ने विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में भाला फेंक में जिस प्लेयर को हराया है उनका नाम है अरशद नदीम। अरशद नदीम को, जो एक पाकिस्तानी एथलीट हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, नीरज चोपड़ा ने 2023 तक कुल कितने विश्व एथलीट कुल कितने विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप पदक जीत चुके हैं? नीरज चोपड़ा द्वारा 2023 तक विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप जो पदक जीता गया है उनकी संख्या है दो। अगला क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा ने अपना पहला विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप कब जीता था? नीरज चोपड़ा ने विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2022 में अपना पहला विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप जीता था। 2022 में विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप का जो लोगो था वह कुछ इस प्रकार था।
अगला क्वेश्चन है हमारा, नीरज चोपड़ा ने विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2022 में कौन सा पदक हासिल किया था? 2022 में नीरज चोपड़ा ने जो पदक हासिल किया था उस पदक का नाम है सिल्वर पदक। अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में भारत ने 2023 तक कुल कितने पदक हासिल किए हैं? 2023 तक विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में भारत ने अभी तक कुल तीन पदक हासिल किए हैं। अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2003 में किस खिलाड़ी ने भारत को जीत दिलाई थी? विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप जो 2003 में खिलाड़ी ने भारत को जीत दिलाई थी उनका नाम था अंजू बॉबी जॉर्ज, जो कि 2003 में भारत के लिए पहला विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप हासिल किया था। बाकी के दो नीरज चोपड़ा जो कि 2022 में और तीसरा 2023 में हासिल किया है। अगला क्वेश्चन है, अंजू बॉबी जॉर्ज जो कि 2003 में विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप जीती थी वह किस खेल से संबंधित हैं? वो जिस खेल से संबंधित हैं वह खेल है लंबी कूद। अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ था? विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2022 का आयोजन हुआ था यूएसए में। अगला क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2022 का आदर्श वाक्य क्या था? 2022 का आदर्श वाक्य था फील द ग्लोरी. अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2022 में पहला स्थान किस देश ने हासिल किया है? पहला स्थान मेडलों की जो संख्या है वह सर्वाधिक यूएसए ने जीती थी, इसलिए वह पहले स्थान पर था। अगला क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2025 किस देश में हासिल होगा? 2023 जो कि बुडापेस्ट यानी बुडापेस्ट में हुआ है, वैसे ही दो साल बाद 2025 में यह टोक्यो जापान में आयोजित होगा। अगला क्वेश्चन, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2025 कौन सा संस्करण होगा? जैसा कि 2023 या 19वां संस्करण था, अगला जो होगा 2025 में यह होगा 20वां संस्करण। अगला क्वेश्चन हमारा, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2025 की तिथि क्या होगी? यानी 2025 की जो तिथि होगी विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप की वह है 13 से लेके 21 सितंबर के दौरान। अगला क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा भारत के किस राज्य से संबंधित है? नीरज चोपड़ा भारत के हरियाणा राज्य से संबंधित हैं।
हरियाणा के पानीपत से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन, नीरज चोपड़ा का जन्म कब हुआ था? नीरज चोपड़ा का जन्म हुआ है 24 दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे। अगला क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा ने 2020 में आयोजित टोक्यो ओलंपिक में कितनी दूरी भाला फेंका था? नीरज चोपड़ा ने 2020 में आयोजित टोक्यो ओलंपिक, यहाँ टोक्यो ओलंपिक की बात हो रही है जिसमें उन्होंने भाला फेंका था, उसकी दूरी है सतासी पॉइंट पाँच आठ मीटर। अगला क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा को 2018 में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? 2018 में जो पुरस्कार से सम्मानित किया गया था नीरज चोपड़ा को, उस पुरस्कार का नाम है अर्जुन पुरस्कार। अगला क्वेश्चन, भारतीय सेना में नीरज चोपड़ा किस पद पर आश्रित हैं? नीरज चोपड़ा जो कि भारतीय सेना में जिस पद पर आश्रित हैं उस पद का नाम है सूबेदार का पद। अगला क्वेश्चन हमारा, नीरज चोपड़ा को 2021 में सेना के किस मेडल से सम्मानित किया गया था? सेना के मेडल से सम्मानित किया गया था नीरज चोपड़ा को 2021 में, वह मेडल है परम विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित किया गया था, जो कुछ इस प्रकार का दिखता है। अगला क्वेश्चन हमारा, नीरज चोपड़ा को 2022 में किस राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? 2022 में नीरज चोपड़ा को जिस राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था उसका नाम है पद्मश्री। पद्मश्री कुछ इस प्रकार का दिखता है। अगला question, Neeraj Chopra from Panipat to podium पुस्तक के लेखक कौन हैं? नीरज चोपड़ा पे आधारित जो पुस्तक है Neeraj Chopra from Panipat to podium, इसके लेखक हैं अर्जुन सिंह कादियान। वह पुस्तक कुछ इस प्रकार दिखती है। अगला है गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा पुस्तक के लेखक कौन हैं? जिन्होंने यह पुस्तक लिखी है उनका नाम है नवदीप सिंह गिल। वो पुस्तक का नाम है गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। धन्यवाद।